इस वीडियो में हम राजस्थान बोर्ड की तीसरी प्रश्नावली कक्षा 10 की बहुपद 3.2 का पहला जो क्वेश्चन कर रहे थे उसका तीसरा पार्ट हम करेंगे। भाग देना है एफ एक्स में जी एक्स का और भागफल तथा शेषफल ज्ञात करना है। तो इस प्रकार से हम भाग का साइन बना लेंगे और भाग किसमें देना है, एक्स की घात तीन माइनस छः एक्स की घात दो प्लस ग्यारह एक्स माइनस छः। तो हमें यह ध्यान रखना है कि घातें घटते हुए क्रम में हो, घात तीन फिर एक्स की घात दो फिर एक्स की घात एक और फिर अचर पद। तो ये सही क्रम में है तो इसको लिख देंगे हम एक्स की घात तीन माइनस छः एक्स की घात दो प्लस ग्यारह एक्स माइनस छः। अब भाग किसका देना है, जी एक्स का। जी एक्स में है एक्स प्लस दो, तो पहले एक्स है और फिर अचर पद है, घटते हुए क्रम में ही है ये, तो ये हमने लिख दिया एक्स प्लस दो। अब भाज्य जो भाग के अंदर है जिसमें भाग देते हैं उसका सबसे बड़ी घात वाला पद है एक्स की घात तीन और भाजक का सबसे बड़ी घात का पद है एक्स। एक्स की घात तीन में एक्स का भाग देंगे, एक्स की घात कितनी आ जाएगी दो, ये लिखेंगे हम भागफल में एक्स की घात दो। अब इस एक्स की घात दो को इन दोनों से गुणा करेंगे, क्या आएगा, एक्स की घात दो को एक्स से गुणा किया एक्स की घात तीन, एक्स की घात दो को दो से गुणा किया तो प्लस दो एक्स की घात दो, घात दो के नीचे घात दो का पद। अब इनको घटाएंगे, ये माइनस का हो जाएगा, ये भी प्लस का है, माइनस का हो जाएगा। एक्स की घात तीन से एक्स की घात तीन कट जाएगा, माइनस छः एक्स की घात दो माइनस दो एक्स की घात दो कितने हो जाएंगे, माइनस आठ एक्स की घात दो। आगे वाले सेम है, ग्यारह एक्स माइनस छः। अब यहाँ सबसे बड़ी घात का कौन सा आया है, माइनस आठ एक्स की घात दो, बट्टे उसी का भाग देना है इसका, एक्स का। क्या आ जाएगा, माइनस आठ एक्स की घात दो ऊपर है, एक नीचे है तो ऊपर बच गई एक्स की घात एक। ये यहां लिख दिया भागफल में माइनस आठ एक्स। माइनस आठ एक्स को इन दोनों से गुणा करेंगे, माइनस आठ एक्स को एक्स से गुणा किया, माइनस आठ एक्स की घात दो, माइनस आठ एक्स को दो से गुणा करेंगे, माइनस को प्लस से गुणा किया माइनस, और आठ दूनी सोलह एक्स, एक्स के नीचे एक्स का पद क्या आ जाएगा, ये ये प्लस हो गया, ये प्लस हो गया, माइनस आठ एक्स की घात दो प्लस आठ एक्स की घात दो कट गए, प्लस सोलह एक्स और प्लस ग्यारह एक्स कितने हो गए, सत्ताईस एक्स। आगे बच गया माइनस का छह। भाग अभी समाप्त नहीं हुआ है। मैंने आपको कब बताया था भाग कब समाप्त होता है, जब यहां पर भाजक से कम घात आ जाए। यहां घात कितनी है एक्स की, सबसे ज्यादा एक्स की घात एक, यहां भी कितनी है एक, तो अभी भाग जाएगा। यहां क्या है, सबसे बड़ी घात एक्स की वाला पद सत्ताईस एक्स और वहां वही है एक्स, एक्स से एक्स कट गया, क्या आ गया सत्ताईस।
यहाँ लिख दिया प्लस का सत्ताईस, प्लस सत्ताईस को इन दोनों से गुणा करो, सत्ताईस को एक्स से गुणा किया सत्ताईस एक्स, सत्ताईस को प्लस के दो से गुणा किया ये आ गया प्लस का चौवन। क्या आ जाएगा ये, घटाओगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये भी किसका हो जाएगा माइनस का। सत्ताईस एक्स से सत्ताईस एक्स कट गया, माइनस चौवन और माइनस छः कितना आ जाएगा माइनस का साठ। तो आपका भागफल तो आ गया, लिख देना भागफल तो ये एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस सत्ताईस और शेषफल आ गया माइनस साठ। दूसरा प्रश्न है इसका, पहले बहुपद को दूसरे बहुपद से भाग देकर जांच कीजिए कि प्रथम बहुपद दूसरे बहुपद का एक गुणनखंड है। इसमें भी आपको पहले सवाल की तरह भाग देना है और यदि शेषफल जीरो आ जाता है तो तो पहला बहुपद दूसरे का एक गुणनखंड है, अन्यथा नहीं है। यानी भाग ही देना है, बस ये देखना है कि शेषफल जीरो आता है या नहीं। जीरो आता है तो गुणनखंड है, नहीं तो नहीं है। एफ एक्स में देना जी एक्स का, ये देखो मैं यहां लिख देता हूं इस प्रकार से। एफ एक्स देखो घात एक्स की घात चार है, फिर तीन है, फिर दो है, फिर एक्स की घात एक है, फिर अचर पद है, सही क्रम में है, इसको लिख दीजिए। तीन एक्स की घात चार प्लस पांच एक्स की घात तीन माइनस सात एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस दो। अब इसमें भाग देना है जी एक्स का, इसमें भी देखो घात एक्स की घात दो है, फिर एक्स की घात एक है, फिर अचर पद है, सही क्रम है। एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स एक, यानी चाहे भाज्य हो चाहे भाजक हो, आपको घातों को घटते हुए क्रम में लिखना है। अब देखिए कैसे करते हैं, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं इसको। यहां देखिए सबसे बड़ी घात का पद तीन एक्स की घात चार है, तीन एक्स की घात चार, और यहां सबसे बड़ी घात का पद है एक्स की घात दो, तो हमेशा एक्स की घात दो का भाग देंगे हम। कितना आ जाएगा, तीन एक्स की घात कितनी बच जाएंगी दो, ऊपर घात चार है नीचे घात दो है तो ऊपर दो बच गई, ये लिख देंगे हम भागफल में तीन एक्स की घात दो। अब इसको इन इस भाजक से गुणा करेंगे तीनों पदों से, तीन एक्स की घात दो को एक्स की घात दो से गुणा किया तीन एक्स की घात चार, तीन एक्स की घात दो को तीन एक्स से गुणा करोगे तीन तिया नौ, दोनों प्लस के हैं नौ, एक्स स्क्वायर को एक्स से गुणा किया एक्स की घात कितनी हो गई तीन, घात तीन के नीचे घात तीन का पद। फिर तीन एक्स स्क्वायर को एक से गुणा करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो ये आ जाएगा प्लस का तीन एक्स स्क्वायर। अब इसको लिख दीजिए, ये माइनस हो गया, ये भी प्लस का माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया। तीन एक्स की घात चार से तीन एक्स की घात चार कट गया, पांच एक्स की घात तीन माइनस नौ एक्स की घात तीन, पांच माइनस नौ कितने बचेंगे माइनस चार एक्स की घात तीन, माइनस सात और माइनस तीन कितने हो गए माइनस दस एक्स की घात दो, आगे प्लस का दो एक्स और प्लस दो। फिर यहाँ सबसे बड़ी घात का कौन सा है माइनस चार एक्स की घात तीन, और भाजक में सबसे बड़ी घात का तो चेंज होगा नहीं, हमेशा यही रहेगा एक्स की घात दो। क्या आ जाएगा ये माइनस चार, ऊपर कितना बच गया एक्स, ऊपर घात तीन है नीचे घात दो है तो ऊपर एक घात बच गई, माइनस चार एक्स यहां लिख दिया। अब इस माइनस चार एक्स को इन तीनों से गुणा करेंगे, माइनस चार एक्स को एक्स की घात दो से गुणा किया तो माइनस चार और एक्स की घात हो गई तीन। माइनस चार एक्स को प्लस तीन एक्स से गुणा करेंगे, माइनस को प्लस से गुणा किया माइनस चार तिया बारह, एक्स को एक्स से गुणा किया एक्स की घात दो, चार एक्स को किससे गुणा किया है मैंने, तीन एक्स से। माइनस चार एक्स को प्लस एक से गुणा करेंगे क्या जाएगा, माइनस चार एक्स, माइनस प्लस का माइनस हो गया और एक से गुणा करने पर चार एकम चार। अब इसको सरल कीजिए, ये हो गया माइनस का प्लस हो गया, ये माइनस का प्लस हो गया, ये माइनस का प्लस हो गया, चार एक्स की घात तीन माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस, ये कट गया। बारह एक्स स्क्वायर प्लस का है, दस एक्स स्क्वायर माइनस का है, बारह एक्स स्क्वायर में से दस एक्स स्क्वायर घटाए कितना आ गया, दो एक्स स्क्वायर। चार एक्स प्लस के और दो एक्स प्लस के कितने हो गए, छह एक्स, और आगे है प्लस का दो। फिर वही काम करते हैं, यहां सबसे बड़ी घात का पद है दो एक्स की घात दो बटे वहां क्या है एक्स की घात दो, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, कितना आ गया दो। ये प्लस का दो हम यहां पर लिखेंगे। दो से गुणा करो इन तीनों को, दो को एक्स स्क्वायर से गुणा किया दो एक्स स्क्वायर, दो को तीन एक्स से गुणा किया दो तिया छह एक्स, दो को एक से गुणा किया दो एकम दो, ये माइनस माइनस ये भी माइनस, दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स स्क्वायर कट गया, छह एक्स माइनस छह एक्स कट गया यानी जीरो, दो माइनस दो भी जीरो, शेषफल क्या आ गया जीरो। क्योंकि जी एक्स का एफ एक्स में भाग देने पर शेषफल जीरो आता है, अतः जी एक्स एफ एक्स का एक गुणनखंड है। इस प्रकार से आपको इसके तीनों पार्ट करने हैं। तो मैंने भाग के चार सवाल बता दिए, तो उम्मीद करता हूं आपको भाग समझ में आ गया होगा। बचे हुए सवाल इसके भाग के हैं वो आप खुद करने का प्रयास करें, समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।